Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका जो निबंध है, जो सभी कक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है और सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, सभी स्टेट्स के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है। निबंध क्योंकि आपके हर एग्जाम में हिंदी के पेपर में आता ही आता है, तो यहाँ देखने वाले हैं हम निबंध बेटी बचाओ beti padhao पर। ये जो शीर्षक है आपको इस शीर्षक पर कई बार देखने को मिला होगा निबंध लेखन। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, निबंध लेखन से पहले आपको ये बातें ध्यान रखनी आवश्यक है कि आपको पॉइंटों में लिखना होता है निबंध को, आपको अच्छे मार्क्स अगर चाहिए हैं तो जैसे प्रस्तावना लिखना है, फिर उसके बारे में जो न्यूज़ है, जो सूचना है वो किस तरह से क्या होता है उसमें वो लिखना होता है, उसका उद्देश्य लिखना होता है और लास्ट में आपको क्या लिखना होता है, उपसंहार। और सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में आपको लिखना होगा ये, ताकि आपके जो मार्क्स हैं बिल्कुल भी कट ना हो। सुंदर हैंडराइटिंग होनी चाहिए और साथ ही आपकी जो मात्राएं हैं उनका भी आपको ध्यान रखना होगा। तो जिस तरह से इस लिखा हुआ है इसी तरह से आप अपने एग्जाम में अगर लिखते हैं तो आपको जो जैसे पाँच नंबर का है तो फाइव में से फाइव मार्क्स मिल सकते हैं, टेन मार्क्स का है तो टेन में से टेन मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि कहीं काटने की गुंजाइश ही नहीं बचेगी एग्जामिनर के पास में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं यहाँ प्रस्तावना, तहाँ जहाँ पर हम लिखेंगे कि वर्तमान काल में अनेक कारणों से मानवता कलंकित हो रही है। कुछ पुरानी या दकियानुसी सोच वाले लोग पुत्र को कुल दीपक व पुत्री को मुसीबत की जड़ मानते हैं। ऐसे लोग कन्या जन्म को अशुभ मानते हुए उसका पालन पोषण उपेक्षा से करते हैं। इसके अलावा बेटी को पढ़ाना नहीं चाहिए की धारणा के कारण घर के कार्यों में लगाकर रखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे सामाजिक चेतना का प्रसार, जिसमें लिखेंगे ऐसे अशिक्षित तथा दकियानुसी सोच के कारण लोग अपने घर में कन्या को जन्म नहीं देना चाहते हैं। इस कार्य को वे चिकित्सीय साधनों के द्वारा गर्भावस्था में ही लिंग परीक्षण करवाकर कन्या भ्रूण की हत्या करवाकर पूरा कर लेते हैं। इस नृशंस पाप के कारण कुपरिणाम यह दिखाई देने लगा है कि लड़कियों लड़कों की अपेक्षा लड़कियों की संख्या कम होती जा रही है। लिंगानुपात की इस बिगड़ती स्थिति को देखकर तथा समाज की गलत मानसिकता के कारण सरकार का चिंतित होना स्वाभाविक है। समाज का सही विकास हो, लोगों में नई चेतना का प्रसार हो, इस दृष्टि से सरकार ने बेटी बचाओ beti padhao का नारा दिया है। साथ ही सरकार लिंग परीक्षण को प्रतिबंधित कर कन्या जन्म तथा उसकी शिक्षा व्यवस्था पर पूरा ध्यान दे रही है। अब देखते हैं इस अभियान का जो उद्देश्य क्या है इस अभियान का और क्या है ये अभियान। तो चलिए देखते हैं अभियान एवं उद्देश्य। बेटी बचाओ beti padhao अभियान के संबंध में हमारे राष्ट्रपति ने लोकसभा के दोनों सदनों को संयुक्त रूप से जून 2014 को संबोधित किया, जिसमें बेटी बचाओ beti padhao उनका संरक्षण और सशक्तिकरण किया जाए पर जोर दिया गया। इस अभियान का प्रचार विभिन्न माध्यमों से प्रोत्साहित करना सरकार का प्रमुख उद्देश्य है, जिसका परिणाम अब दिखने लगा है। और लास्ट में हम लिखेंगे यहाँ पर निबंध में उपसंहार।
इस अभियान के माध्यम से हमारे समाज में जागरूकता के साथ ही रूढ़िवादी सोच में भी परिवर्तन आने लगा है। लड़कियों को पढ़ाए जाने लगा है तथा वे आत्मनिर्भर बनने लगी हैं। वह दिन अब दूर नहीं जब शत प्रतिशत बेटियों को समाज में सम्मानजनक स्थान प्राप्त होगा। तो ये था आपका बेटी बचाओ beti padhao पर निबंध लेखन। तो आप भी इसी तरह से इसको लर्न करें, इसी तरह से देखिए, इसी तरह से लिखें और इसी तरह से सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग में लिखें ताकि आपकी जो मार्क्स है कहीं भी कटने की गुंजाइश ना हो। तो इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।